नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। यदि आप घर बनाने जा रहे हैं या बना चुके हैं, सेप्टिक टैंक का निर्माण करना है, टॉयलेट सेप्टिक टैंक, तो ये वीडियो आपके लिए है। इसे स्टेप बाय स्टेप अवश्य देखिएगा। हम बात करेंगे सेप्टिक टैंक निर्माण की उचित दिशा, सबसे अच्छा पोजीशन और कौन सी दिशा में इसे नहीं बनानी चाहिए। महत्वपूर्ण ये भी हो जाता है क्योंकि आज के ज़माने में होता क्या है कि लोगों के पास जगह सीमित है, छोटे से जगह में सब कुछ एडजस्ट करना है। तो ऐसे में अगर हम बता दें कि आपको वायुकोण में बनाना है तो ये कभी-कभी संभव नहीं हो पाता है। तो आपको कहाँ नहीं बनाना है ये महत्वपूर्ण हो जाता है। तो सर्वप्रथम उसी की बात कर लेते हैं कि किन दिशाओं में आपको बिल्कुल नहीं बनाना। जैसा कि हम ये एक प्लान है, कोई मान लीजिए इस प्रकार से आपका डायग्राम है, ये पूर्व दिशा है, ये पश्चिम, ये उत्तर है और ये आपका दक्षिण है। ये मान लिया जाए आपके घर का प्लान है, चाहे जैसे भी हो, ये एक स्टैंडर्ड प्लान इसको मान सकते हैं। दिशाएं देख लें, नॉर्थ ईस्ट ईशान कोण, ये सबसे शुभ दिशा मानी जाती है। पूजा का दिशा जल तत्व होता है, शुभ दिशा। तो शास्त्र के अनुसार इन दिशा में तो बिल्कुल नहीं बनानी, तो मैंने इसे क्रॉस कर दिया कि आपको ईशान कोण में किसी भी परिस्थिति में नहीं बनाना है, क्या कि ये सबसे बड़ा वास्तु दोष है, ये सबसे अधिक नुकसान करता है। दूसरा कहाँ नहीं बनाना है, बीच में, बीच वाला स्थान हमारा, जब इसे बांट बांट देते हैं हम तो बीच का स्थान ब्रह्म स्थान कहलाता है। ब्रह्म स्थान को गंदा करना बिल्कुल अनुचित है, क्योंकि ये भी देव का स्थान माना जाता है और ये भी देव तत्व का स्थान माना जाता है। तो इन दो स्थानों को हम शौचालय रूपी टैंक से तो बिल्कुल गंदा नहीं कर सकते। ये घर के वास्तु को पूर्ण रूपेण से असंतुलित कर देता है। छोटी-छोटी कुछ गलतियां होती है तो उसका संतुलन किया जा सकता है, लेकिन ये छोटी गलतियां नहीं है, ये बड़ी गलतियां हैं। आपको यहाँ भी निर्माण नहीं करना है। ये दो जगह तो बिल्कुल नहीं करना है आपको, घर के मध्य में और ये ईशान कोण में, मतलब नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर में, ये मैंने यहाँ डायरेक्शन लिख दिया। तीसरा जो सबसे महत्वपूर्ण है कि आपको नैऋत्य कोण में भी नहीं करना है। ये देख लीजिए, एक दो, ये दो जगह तो कभी भी किसी भी परिस्थिति में आपको निर्माण नहीं करना है। तीसरा, ये तीन जगह आप अगर इस डायगोनली इसे कॉर्नर पे छोड़ देते हैं तो आप वास्तु के कुछ संतुलन को बना सकते हैं घर का। अब ये तीन जगह जब छूट गए तो अब महत्वपूर्ण हो जाता है कि कहाँ निर्माण करना सबसे अधिक उचित होगा। तो इसके लिए शास्त्र में कहा गया है कि वायु कोण, जैसे हम मानते हैं कि नॉर्थ वेस्ट, उत्तर और पश्चिम का दिशा जो वायु कोण है, वायु कोण में निर्माण करना सबसे अच्छा और उचित माना जाता है। हालांकि यहाँ पर कुछ सावधानियां रखनी चाहिए। प्राचीन समय में क्या होता था कि लोग सेप्टिक टैंक का निर्माण घर के अंदर नहीं करते थे। सेप्टिक टैंक, शौचालय सब कुछ घर के बाहर होता था। तो प्राचीन समय में था कि सम्मिलित घर थे, काफ़ी लोग होते थे और काफ़ी लंबे चौड़े जगह में घर बनता था। लेकिन वर्तमान समय में कोई 700 स्क्वायर फीट, 1000 स्क्वायर फीट, 1200, 1500 से कोई अधिक में घर बनाता नहीं है और काफ़ी भूमि का मूल्य भी काफ़ी बढ़ गया था। आइए हम बात करते हैं कहाँ निर्माण करना चाहिए।
तो आपका कोई भी प्लॉट है, सबसे उचित दिशा उसका वायु कोण है। वायु कोण में जो सावधानियां रखनी चाहिए, इसमें भी प्राथमिकता कहाँ देनी है आपको, प्रथम प्राथमिकता जो देनी है, आपको ध्यान देना है। आप जब घर बना रहे हैं, अगर ये कॉर्नर पर भी घर बना हुआ है तो आपको ध्यान देना है कि सेप्टिक टैंक का वाल, ध्यान दें, सेप्टिक टैंक का वाल और बाउंड्री का वाल दोनों अलग होना चाहिए। ऐसा नहीं कि सेप्टिक टैंक के ऊपर ही आपने घर बना दिया है या बाउंड्री डाल दी, ये अच्छा नहीं माना जाता है। शुभ स्थिति तब होती है जब आप सेप्टिक टैंक इस प्रकार से निर्माण यहाँ करते हैं, अलग वाल देके आप इस प्रकार से कोई निर्माण यहाँ पर सेप्टिक टैंक का कर देते हैं, तो ये एक नंबर पे रखा जा सकता है, ये सबसे अधिक शुभ स्थिति होती है। दूसरे नंबर पे रखा जा सकता है कि आप अगर इस प्रकार से भी इधर भी सेप्टिक टैंक का निर्माण करते हैं, अलग वाल देके, तो ये दूसरे नंबर पे रखा जाता है, ये सबसे अधिक शुभ स्थिति होती है। तो आप यहाँ अब किसी परिस्थिति में हो सकती है कि हम यहाँ नहीं बना सकें, ऐसा डिजाइन है, नक्शा है, क्योंकि किसी का उत्तर किसी का पूरब दक्षिण हर तरफ से रोड हो सकता है। तो सब उसके बाद कहाँ जा सकते हैं, इसके बाद आप थोड़ा सा पश्चिम की ओर जा सकते हैं, पश्चिम दिशा 50% तक आप जाइए, आधा तक जितना भी प्लॉट है आपका, तीसरा स्थान, यहाँ पर भी निर्माण किया जा सकता है। चौथा, दक्षिण की ओर निर्माण कर सकते हैं। दक्षिण की ओर कहाँ करना है, तो आपको दक्षिण का सेंटर सबसे पहले देख लेना है, यहाँ से यहाँ तक का केंद्र कहाँ है। केंद्र को जब आपने दे दिया तो केंद्र और अग्नि कोण, हालांकि ये दिशा उचित नहीं है, यहाँ दोष लगता है, लेकिन अन्य जगहों पे आप निर्माण कर दें, यहाँ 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 या यहाँ, उससे कम दोष लगता है। मतलब ये आपको यहाँ ही निर्माण करना है शास्त्र के अनुसार। हालांकि शास्त्र कहता है कि यहाँ भी किया जा सकता है, दोष कुछ कम लगते हैं लेकिन दोष लगते हैं। फिर भी ये उपाय है कि अगर आपको यहाँ दक्षिण में करना हो तो ध्यान दें कि अग्नि कोण को आपको छोड़ देना है। अग्नि कॉर्नर मतलब कॉर्नर पे बिल्कुल कभी निर्माण नहीं करना है। आपको जब भी करना है इधर से कोशिश करिए, प्रयास करें कि आप 2 से 3 फीट, कम से कम 3 फीट, 3 से 4 फीट इस वाल को छोड़ दें, इस वाल को छोड़ दें, 3 से 4 फीट, और उसके बाद आप निर्माण, मतलब इस प्रकार से आप यहाँ पर निर्माण कर सकते हैं। ये अच्छा नहीं है लेकिन यहाँ पर निर्माण किया जा सकता है, ये किया जा सकता है। आपको ध्यान देना है कि वाल कुछ अलग हो, हटके हो, तो ये उचित और अच्छा माना जाता है। ये इस प्रकार से 4-5 जगह ये निर्माण किया जा सकता है। अब हमने बता दिया कि कहाँ कहाँ निर्माण करना, ये 3 सबसे अच्छा है। उसके बाद है कि दोष लगता है लेकिन कम लगता है, आप यहाँ बना सकते हैं। ये 3 आप बिल्कुल नहीं बना सकते। अब आपको अगर यहाँ बना दिए तो आप इस पर ध्यान क्या देना, अगर पश्चिम मुखी घर है तो इस जगह मुख्य द्वार देने का विधान है शास्त्र के अनुसार कि आप पश्चिम मुखी अगर आपका घर हो जाता है तो यहाँ पे द्वार दे, तो सेप्टिक टैंक के ऊपर से मुख्य द्वार तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए।
ध्यान देने की बात। तो ये सावधानियां रखनी है। अगर उत्तर दिशा में है तो उत्तर दिशा का द्वार इस स्थान पे होना चाहिए, लेकिन किसी परिस्थिति पर आपने यहाँ द्वार दे दिया है तो सेप्टिक टैंक उसके नीचे अच्छा बिल्कुल नहीं माना। तो ये आपको ध्यान देना है कि द्वार पर सेप्टिक टैंक नहीं हो। ये चूँकि निगेटिव ऊर्जा को आप जब भी घर में प्रवेश करेंगे उसको लेकर, हालांकि इसके कुछ रेमेडी उपाय हैं, इसके विषय पर भी हमने बात किया है और आगे भी इसके बात करेंगे, ध्यान देंगे। आपको और क्या ध्यान देना, मुख्य वाल, मुख्य द्वार की जो ये दीवार होती है उससे हटकर आपको टैंक का निर्माण करना है। ब्रह्म स्थान में नहीं करना है, ईशान कोण में नहीं करना। तो आज के अंक में हमने कहाँ करना है कहाँ नहीं करना है ये बता दिया। हालांकि ये अंक काफ़ी बड़ा हो जाएगा, हम अगले अंक में और इसके विस्तृत अध्ययन और चर्चा करेंगे। आज के अंक में इतना ही, धन्यवाद।